Welcome back my new videos. Video के शुरुआत में ही एक चीज जो है आप लोगों को दिखाना चाहूंगा। यहाँ पे जो है मैं एक स्क्रीनशॉट लगा रहा हूं, अगर आप इसे देखें क्लियरली जो है लिखा हुआ है और गूगल में मैंने जाके ये सर्च किया है, आप भी सर्च कर सकते हैं। पांच से दस परसेंट ट्रेडर ऐसे होते हैं जो कि प्रॉफिट करते हैं, नब्बे परसेंट ट्रेडर ऐसे होते हैं जो कि लॉस करते हैं। तो आप देख लीजिए आप दस परसेंट में हैं या नब्बे परसेंट में हैं। नब्बे परसेंट क्यों लॉस करते हैं ये मैं आपको इस वीडियो में जो है बताना चाहूंगा और साथ ही साथ जो है आप लोगों को लाइव जो है ट्रेडिंग करके भी दिखाने वाला हूं। तो पहले मैं आप लोगों को ट्रेडिंग करके दिखाना चाहूंगा और उसके बाद जो है नब्बे परसेंट लॉस क्यों करते हैं ये भी जो है मैं आपको इसी वीडियो में जो है बताऊंगा। तो गाइज यहां पे सबसे पहले तो मैं आप लोगों को यहां पे जो है दिखाना चाहता हूं, अभी फिलहाल जो है बहुत ही करेंसी जो है कम एक्टिव है। यहां पे अगर आप देखेंगे तो यहां पे सिर्फ क्रिप्टो I D x एक ऐसी करेंसी है जो कि नॉर्मल चलती है। उसके बाद जो है दो ओ टी सी चल रही है जिन पे बयासी परसेंट है। उसके बाद जो है बहत्तर, बासठ इस तरीके से कुल मिला के यहां पे तेरह करेंसी जो है एक्टिव है। तेरह में से तीन करेंसी जो है यहां पे जो है बयासी, पचासी है। दस करेंसी ऐसी है जहां पे सत्तर, साठ, चालीस, सैंतालीस कुछ इस तरीके से जो है आपको परसेंटेज जो है मिल रहा है। अब बहुत लोग जो है सुबह सुबह जो है ट्रेडिंग स्टार्ट कर देते हैं और इन्हीं करेंसी में से जो है ट्रेडिंग करने लगते हैं। कुछ लोग तो यहां पे भी जो है आके ट्रेडिंग करते हैं जो कि बयालीस परसेंट जो है यहां पे आपको दिख रहा है। तो मैं आप लोगों को बताना चाहूं ऐसी करेंसी बिल्कुल भी सिलेक्ट नहीं करनी है जहां पे बयालीस या पैंतालीस या साठ, सत्तर तक भी हो। मैं बोलता हूं अस्सी प्लस जो है अगर आपको प्रॉफिट मिल रहा है तो वही करेंसी जो है आप सेलेक्ट करें। तो अस्सी प्लस जो है हमें यहाँ पे तीन करेंसी पे मिल रहा है। आज मैं आपको जो है ट्रेडिंग का एक्सपीरियंस जो है दिखाना चाहता हूं कि आप किस तरीके से ट्रेडिंग करें और आप जो है यहाँ पे इसी चीज को फॉलो करके ट्रेडिंग करेंगे तो रिजल्ट जो है आपका बहुत बेहतर आ सकता है। तो यहाँ पे जो है मैं आता हूं, यहाँ पे एक जो है यहाँ पे इंडिकेटर एक्टिव है तो इसे भी जो है हम हटा देते हैं। मुझे तीन करेंसी में ही सिर्फ ट्रेडिंग करनी है। मैं आपको बता दूं ये करेंसी जो है मैंने देख ली है, फिलहाल जो है इस करेंसी को जो है देखने की कोशिश कर रहा हूं किस तरीके से चल रही है। ये भी गाइस जो है मैंने यहाँ पे देख ली है। अब जो है ये तीसरी करेंसी है, तो तीनों करेंसी जो है मैंने देखी है। देखने के बाद जो है मुझे ये करेंसी जो है एक ठीक ठाक करेंसी लगी है, ठीक है। अब मैं आपको यहाँ पे ये बताना चाहूं तो यहाँ पे उनासी हजार दो सौ रुपये जो है मेरे अकाउंट में है। तो मैं यहां से जो स्टार्ट करूंगा ना वो आप देखेंगे यहाँ पे चार हजार रुपये से स्टार्ट कर रहा हूं। अब यहाँ पे जो चांस है ना गाइज वो फिफ्टी फिफ्टी परसेंट है। फिफ्टी परसेंट मार्केट डाउन जा सकती है, फिफ्टी परसेंट जो है यहाँ पे अप जा सकती है। लेकिन एक जो है मेजर पॉइंट जो है मेरे सामने जो आया है, जिस चीज को मैंने फॉलो करके यहाँ पे जो मैं फिफ्टी पे जो है ऊपर की तरफ गया ना, वो इस चीज को यहाँ पे फॉलो करके गया कि यहाँ से मार्केट जो है अप गई थी और यहाँ से भी जो है मार्केट अप गई थी। तो दो पॉइंट जो है मुझे ऐसे दिखे यहाँ से जो कि मार्केट जो है अप यहाँ पे गई थी। फिफ्टी परसेंट जो है डाउन का भी चांस था कि मार्केट जो है डाउन भी जा सकती है, फिफ्टी परसेंट चांस जो था वो अप का भी था। लेकिन मैंने एक चीज जो है देखी, वो थोड़ा सा जो है यहां से बैक देखा कि भाई हाँ यहां से मार्केट अप गई थी, ग्रीन कैंडल्स निकला था और यहां से भी मार्केट अप जा सकती है, ग्रीन कैंडल्स निकल सकता है, तो पॉइंट जो है वो ही बन रहा है। तो एक्चुअली छोटी छोटी बातें जो है ट्रेडिंग के अंदर जो है आप लोगों को ध्यान में रखनी होती है। अब गाइज यहाँ पे आपको जो है मैं आप लोगों को इजी तरीके से समझाने की कोशिश करूंगा। अस्सी हजार रुपीज समथिंग जो है उनासी हजार दो सौ रुपीज जो है मेरे अकाउंट में थे। अब मैंने यहाँ पे चार हजार रुपीज की जो है ट्रेडिंग की है और ये चार हजार रुपीज की मेरी ट्रेड जो है विन हो जाएगी बहुत इजी तरीके से। यहाँ पे जो है ये दिख भी रही है, ठीक है, आप यहाँ पे देख सकते हैं क्लियरली जो है यहाँ पे आप लोगों के सामने है, ये आप देख सकते हैं फाइनली जो है विन हो चुकी है। चौहत्तर सौ रुपीज जो है मुझे मिल चुके हैं, यानी कि सीधा सीधा मैंने चौंतीस सौ रुपीज का जो है यहाँ पे जो है प्रॉफिट कर लिया। सिर्फ किस चीज को फॉलो करके किया, यहाँ पे मार्केट को देख के, पॉइंट देख के मैंने यहाँ पे जो है ट्रेडिंग की और अपना एक्सपीरियंस का इस्तेमाल किया और यहाँ पे मेरा प्रॉफिट हो गया, ठीक है। अब बहुत लोग जो है नए ट्रेडर जो है आते हैं, उनको लगता है कि भाई यहाँ से जो है मार्केट ये भी रेड है और ये भी काफी कैंडल जो है रेड जा चुका है, तो चलिए जो है हम डाउन की तरफ ट्रेडिंग कर लेते हैं। नहीं, इस तरीके से नहीं है, आपको मार्केट को जो है पीछे से देखना है, सही तरीके से समझना है। जब आपको ये लगे कि हाँ मेरा जो है मैंने तो फिफ्टी परसेंट पे बोला है, आपको ये लगे कि सेवेंटी परसेंट चांस जो है यहाँ पे अप की तरफ का है और यहाँ पे जो है थर्टी परसेंट ही जो है डाउन का है, तब जो है आप वहां पे ट्रेडिंग करें। पहले आप पूरे जो है श्योर हो जाएं कि हाँ भाई यहीं पे जो है मार्केट अप की तरफ जाने वाली है। अब ये अगर मेरी ट्रेड लॉस हो जाती, ठीक है, तो गाइज फिर मैं क्या करता, यहाँ पे जो है ये चार हजार रुपीज थे ना, तो मैं यहाँ पे आठ हजार रुपीज इन्वेस्ट करता और आठ हजार रुपीज के बाद जो है इस तरीके से जो है मैं यहाँ पे ट्रेडिंग करता डाउन की तरफ, ठीक है। अब मैंने जो प्रॉफिट किया है ना गाइस, वो भी जो है मैं ट्रेड लॉस ही मान रहा हूं, ठीक है। आपको मनी मैनेजमेंट के तौर पे जो है ट्रेडिंग करके जो है यहाँ पे दिखा रहा हूं, ठीक है। अब यहाँ पे भी जो है एक चीज जो है मैंने फॉलो की है, वही जो है आपको बताना चाहूंगा, क्योंकि मार्केट इसी के अंडर में चल रही है। यहाँ पे भी जो है सेवेंटी या थर्टी नहीं है, यहाँ पे भी फिफ्टी फिफ्टी चांस ही है। फिफ्टी परसेंट मार्केट अप जा सकती है, फिफ्टी परसेंट जो है डाउन जा सकती है और ये लास्ट तक हो सकता है मेरी ट्रेड जो है लॉस हो जाए। लेकिन गाइज यहां से जो है मैंने देखा था ये ग्रीन जो है यहाँ पे कैंडल्स निकला था, उसके बाद जो है रेड कैंडल्स निकला था और मार्केट इस तरीके से डाउन गई थी। ठीक उसी तरीके से जो है फिलहाल जो है मार्केट यहाँ पे चल रही है और ये आप देख सकते हैं मेरा हो सकता है यहाँ पे प्रॉफिट हो जाए। अब भी ये बोल सकता हूं कि हो सकता है मेरा लॉस हो जाए, लेकिन अब जो है यहाँ पे लॉस नहीं होने वाला है। सीधा सीधा आप देख सकते हैं यहाँ पे जो है चौदह हजार आठ सौ रुपीज जो है मुझे मिल चुके हैं। अभी तक जो है मैंने यहाँ पे जो है दो ट्रेड की है और दो की दो ट्रेड जो है मेरी विन है।
अगर आपको विश्वास नहीं है ना तो मैं यहाँ पे जो है आप लोगों को दिखाना चाहता हूं, इस तरीके से आपको कोई नहीं दिखाएगा। टॉप ट्रेडर्स में जो है हम चलते हैं और आज का जो है हम आप लोगों को अपना प्रॉफिट जो है यहाँ पे दिखाना चाहते हैं। एक सौ इक्कीस डॉलर का जो है मेरा यहाँ पे टोटल प्रॉफिट जो है बैठा है दो ट्रेड के अंदर। दोनों ट्रेड का जो अमाउंट है विन का वो आप कैलकुलेट करके देख लीजिए। इससे पहले मैंने कोई भी ट्रेडिंग यहाँ पे नहीं की है। अगर मैं इसकी बात करूं तो लगभग लगभग सीधा सीधा अगर आप देखेंगे यहाँ पे मेरा जो प्रॉफिट हो चुका है दस हजार दो सौ रुपीज का जो है प्रॉफिट हुआ है। अब इसी तरीके से जो है आप कैलकुलेट करके चलें कि अगर आपके अकाउंट में जो है एक हजार रुपीज हैं तो आपको किस तरीके से ट्रेडिंग करनी चाहिए। मैं बोलता हूं आपको अस्सी रुपीज से ही स्टार्ट करनी चाहिए। बहुत लोग तो पांच पांच सौ रुपीज जो है लेके आ जाते हैं, वही जो है अपनी गलती कर देते हैं। दस बार बीस बार पांच पांच सौ रुपीज जो है लेके आएंगे और वो लॉस करके चले जाएंगे। अब आपके पास जो है पांच सौ रुपीज है, कभी आप जो है पहली ट्रेड जो है सौ रुपए की ले लोगे, दो सौ रुपीज की ले लोगे, अगर वो आपकी लॉस हो जाती है तो आपके पास कोई ट्रेडिंग का एक्टिव प्लान ही नहीं बचता है, आपको लॉस रिकवर करने का मौका ही नहीं मिलेगा और आप लॉस पे लॉस करते चले जाएंगे। मेरे पास जो है ज्यादा ऑप्शन नहीं थे ट्रेडिंग के, ठीक है, यहाँ पे जो करेंसी थी उसके ज्यादा ऑप्शन नहीं थे, तीन ही ऑप्शन थे। तीन में से जो है मैंने एक जो है यहाँ पे चुनी और यहाँ पे जो है मैंने प्रॉफिट कर लिया। अब मैं आपको जो है यहाँ पे बताना चाहता हूं नब्बे परसेंट लोग जो है लॉस क्यों करते हैं। उससे पहले बोलूंगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में बिनोमो का रियल साइट का लिंक दिया है, अगर आपने अकाउंट नहीं बनाया है तो बना सकते हैं, और टेलीग्राम का भी लिंक है, अगर आप मेरे से बात करना चाहते हैं और मेरी बहुत सारी बेनिफिट जो है आपको बिल्कुल फ्री में चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम में भी जुड़ सकते हैं, जहां पे आपको सारे बेनिफिट जो है फ्री में मिलेंगे। अब बात करते हैं नब्बे परसेंट जो है ट्रेडर लॉस क्यों करता है। भाई नब्बे परसेंट इसलिए जो है वो लॉस करता है ट्रेडिंग की प्रॉपर नॉलेज ना होने की वजह से। वो सोचता है अभी जो है उसे कहीं से ट्रेडिंग के बारे में पता चला, आपने मेरी ये वीडियो देखी और आपको ट्रेडिंग के बारे में पता चला और आपने जाके बिनोमो पे अभी अकाउंट बना लिया। अब आप क्या करेंगे, आपको वहां पे जो है आठ लाख जो है आपको जो है डेमो अकाउंट मिल जाएगा। अब प्रैक्टिस जो है आप आठ लाख रुपीस से कर दोगे। पहली ट्रेड जो है आप दस हजार की लोगे, चलो वो लॉस हो जाती है। दूसरी ट्रेड आप पचास हजार की लोगे, मैं बोलता हूं वो भी लॉस हो जाती है। तीसरी ट्रेड जो है आप दो लाख रुपीस की लोगे, मैं मानता हूं वो भी जो है आपकी लॉस हो जाएगी। चौथी ट्रेड जो है आप लाख आप लोगे चार लाख दस हजार की, अगर वो विन हो जाती है तो आपका लॉस रिकवर हो जाता है और आप जो है प्रॉफिट में चले जाते हो। और आपको लगने ये लगता है कि भाई मैंने तो जो है पचास हजार रुपये जो है पांच मिनट में जो है डेमो अकाउंट में बढ़ा दिया। अब इसका उल्टा ठीक इसी तरीके से होता है, आपने प्रैक्टिस तो की जो है आठ लाख रुपए से और आप रियल अकाउंट में लेके आ रहे हो पांच सौ रुपीज। आपकी जो प्रैक्टिस है वो कुछ भी काम नहीं करेगी। पांच सौ रुपीज में आप कितना अमाउंट बढ़ाओगे, कितना लॉस करोगे, कुछ भी जो है आपके पल्ले पड़ने वाला नहीं है। तो इस तरीके से आपका कंटिन्यू लॉस होता चला जाता है। बहुत लोग जो है मेरे से एक ही चीज बोलते हैं कि भाई जो है हमें कितना अमाउंट लेके आना चाहिए ट्रेडिंग का, तो मैं बोलता हूं आपको मिनिमम जो है पांच हजार रुपये जो है लेके आने चाहिए। प्लेटफॉर्म आप कोई भी यूज कर रहे हो।